भारत गौरव आचार्य श्री Pulak Sagar ji गुरुदेव के प्रवचन और लेटेस्ट धार्मिक भजन व कार्यक्रम निशुल्क देखने व सुनने के लिए हमारे YouTube channel Jinsharnam media को आज ही सब्सक्राइब करें और सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें।
4-14 रोटी से ज्यादा पेट को नहीं चाहिए, लेकिन मन का पेट ऐसा पेट है कि पूरी दुनिया की दौलत डाल दी जाए तो मन खाली का खाली रहता है। जीवन में सुखी होने के दो ही, एक ही रास्ता है, एक रास्ता दुख का है, एक सुख का है। और और शब्द कहोगे तो दुखी हो जाओगे, और बस कहना सीखोगे तो सुखी हो जाओगे। बस ये दो शब्द तुम्हारे जीवन को बदल देंगे। कभी भी परमात्मा के मंदिर जाते हो, और दे और दे और दे, अरे कभी जाके कर कि बस मेरे भगवान बहुत तूने दे दिया, मुझे किसी और चीज की जरूरत नहीं। असंतुष्टि कहलाती है और बस कहलाती है संतुष्टि। बस कहना, ध्यान रखना, जिस दिन बस कहने की कला आ गई उसी दिन तुम सुखी हो जाओगे, उसी दिन चिंताओं का बोझ दिमाग से नीचे उतर जाएगा। इतना कहो कि बस मेरे प्रभु बहुत है मेरे पास, अब मुझे किसी और चीज की जरूरत है। और और कहोगे तो कभी पूरा नहीं हो पाएगा, ध्यान रखना। और कभी किसी का पूरा हुआ है? मरघट तक भी और में फुल स्टॉप नहीं लगता है। और यदि बस कह दे तो अभी जिंदगी की आकांक्षाओं में फुल स्टॉप लग जाए। कभी बस कह के देखना, <clears throat> कभी जिंदगी में एक बार यहां से घर जाकर के हिम्मत से जोर लगा के इतना कहना कि बस, ध्यान रखना, बहुत सुकून मिलेगा। कोई मंत्र सुकून ना देगा, ना गायत्री मंत्र, ना नमोकार मंत्र, दुनिया के कोई भी मंत्र जप लो, जब तक बस कहने की कला नहीं आएगी तुम सुखी नहीं हो सकते हो। ध्यान रखिए, दो शब्द याद रखिए बस। यदि कोई कुछ कहता है तो कहना बस मेरे भाई, और और मत रखिए, जय कुमार मत बनो। नाश्ते के बाद भोजन और भोजन में चमचम और रसमलाई और कचौड़ी और, अरे अब तो बोलो कि बस कर भाई बस। ध्यान रखिए, बस कर लीजिए, बहुत सुखी हो जाओ। और का गड्ढा कभी नहीं भरता। मृग मरीचिका हिरण भागते जाता है पानी की तलाश में, और चमकती हुई रेत पानी दिखा करती है। भागते भागते जान दे देता है, पर रेत कभी पानी बनने वाली नहीं हुआ करती है। मृग मरीच का सोचा करता हूं भोगों से बुझ जावेगी इच्छा ज्वाला, परिणाम निकलता है लेकिन मानो पावक में घी डाला। ध्यान, कभी तृप्त हुई है वासनाएं, कभी तृप्त नहीं होती, आकांक्षाएं कभी तृप्त नहीं होती हैं। मन की आदत है और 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 कहेगा। महावीर भगवान कहते हैं कि आकांक्षा में नहीं, आवश्यकता में जीना प्रारंभ कर लो, तुम्हारा जीवन आनंद में परिवर्तित हो जाएगा। और लोग मरने के बाद स्वर्ग जाने की बात करते हैं, यदि आपने आपका आवश्यकता में जीना प्रारंभ कर दिया, जीते जी स्वर्ग का अनुभव अपने आप हो जाया करता है। मरने के बाद मुक्ति पर मेरा इतना विश्वास नहीं है, मैं तो कहता हूं कि मुक्ति उन्हें ही मिलती है जो जीते जी मुक्ति का अनुभव किया करते हैं, उन्हें ही मरने के बाद मोक्ष की यात्रा मुक्ति पाई। ध्यान रखिए, मन बड़ा चंचल है। भूख लगती है, तन कहता है रोटी लाओ, मन बड़ा बदमाश, जैसे ही रोटी आती है मन कहता है ठहर जा, जिंदगी बीत गई रोटी खाते खाते, आज तो पराठे खाना चाहिए। पेट नहीं मांग रहा पराठे, पराठे तो मन मांग रहा है। पराठे आ गए, मन कहेगा यार इसमें थोड़ी सी अजवाइन डली होती, सात परत के होते तो खाने का और मजा आ जाता। अरे ये पेट नहीं मांग रहा, ये मन मांग रहा है। पराठे आ गए, मन कहेगा यार पूरी आ जाती तो और मजा आ जाता। ये और मजा जो लेना चाहते हो ना, ये और मजा कभी पूरा नहीं होता। पूरी खाई, मन कहेगा यार पूरी तो गरीब भी खा लेता है, कचौरी होती तो और मजा आ जाता। अब कचौरी आ गई, इसमें इमली की खटाई डली होती तो और मजा आ जाता, और इंदौर का भुजिया डला होता तो खाने का मजा। मांगते रहेगा मन, ध्यान रखना, मन कभी चुप नहीं होता है। मन तो कहेगा ये भी होना था, वो भी होना था, फिर मन कहेगा यार डालडा में क्या रखा है, देसी घी का होना था तो खाने का मजा और आ जाता। लगाते रहेगा मन शर्त पे शर्त, मन शर्त लगाता है। इसलिए आपसे कह रहा हूं कि मन के लफड़े में मत पड़ना। मन की भाषा और की भाषा है और तन की भाषा बस की भाषा है। पेट तो कह देता है बस बस अब कुछ नहीं, लेकिन मन कहता है चलो चलते चलते थोड़ा सा पान मसाला और हो जाना। मन बड़ा खतरनाक है, मन से बचो। फूटी बाल्टी बिन पेंदे की, कुएं में डालोगे परिणाम क्या होगा? पानी के भीतर जाकर लगेगी भर गई भर गई भर गई, और ऊपर आकर क्या लगेगी? बोलो, खाली की खाली। पानी में लगती है भरी है और ऊपर आई तो खाली। ये मन भी ऐसी बिन पेंदे की फूटी बाल्टी है। ये धन में डालो तो लगता है भर गई, और जैसे ही तिजोरी से हाथ निकला लगता है खाली हो गई। विचार करिए, मकान में डालो तो लगता है अब बन गया मकान, अब मैं तृप्त हो जाऊंगा। लेकिन रामलाल पड़ोसी जो 5 मंजिल का बनाता है ना, अपनी बाल्टी फिर खाली की खाली हो जाया करती है। विचार करिए, एक कार लाए, लगा बाल्टी भर गई, डूब गई, भर गई, अब मुझे कुछ नहीं चाहिए। लेकिन पड़ोस में जब अशोक गोयल के यहाँ 35 लाख की आती है ना मर्सिडीज, तो लगता है यार ये मारुति कार तो कचरा है, लो बाल्टी फिर खाली की खाली खाली रहती है। ध्यान, ये भरती नहीं है मन की बाल्टी। कितने दिन भरती है? शादी हो जाएगी, बाल्टी भर गई, एक साल बाद बाल्टी खाली की खाली। बच्चा हो जाए, बाल्टी भर गई, अब बच्चे बड़े होंगे, पढ़ाना लिखाना, जिद्दी होंगे, बाल्टी फिर खाली की। वाह रे मकड़ी का जाल खुद बनाता है, खुद बुनता है, और पूरी जिंदगी को उस जाले में खत्म कर दिया। क्या है आदमी की ये जिंदगी? बाल्टी हमेशा फूटी है। लाख कुएं बदलना, इस कुएं में डालना, उस कुएं में डालना, उस कुएं में डालना, कुएं बदलने से बाल्टी भरने वाली नहीं है। बाल्टी में जो पेंदा लगाता है उसकी बाल्टी, कुआं तो क्या एक छोटा सा पोखर भी भर दिया करता है। और वही ग्वालियर वालों में आपसे कह रहा हूं कि मन बिन पेंदे की फूटी बाल्टी है, और बिन पेंदे की फूटी बाल्टी में एक संतोष का पेंदा लगा लीजिए, तुम्हारा जीवन सुखी हो जाएगा, तुम्हारा जीवन आनंद में परिवर्तित। संतोष रखिए, कभी तो बोलो कि बस हम बहुत है हमारे पास, बहुत कम भक्त आते हैं मेरे पास जो कहे महाराज बड़ी कृपा है, बहुत अच्छा चल रहा है। यदि मैं हर एक से पूछने बैठ जाऊं तो एक न एक गड़बड़ी तो हर किसी के पास चल रही है। महाराज वैसे तो बहुत है, रुपया है, पैसा है, बस थोड़ा सा एक प्रॉब्लम, वो एक प्रॉब्लम बिल गेट्स के पास भी है, वो एक प्रॉब्लम सम्राटों के पास भी है, वो एक प्रॉब्लम देश के राष्ट्रपति के पास भी हुआ करती है। ऐसा कोई नहीं है जिसके पास एक ना एक समस्या मौजूद ना हो। अरे मानव जीवन समस्याओं से रहित कभी नहीं हुआ करता है। ये मानव का जीवन है, कुछ ना कुछ तो कमी जीवन में बनी रहती है। नहीं, ध्यान रखना, उसी चिंता में जीता है आदमी। चिंता से चतुराई घटे, दुख से घटे शरीर। ध्यान रखना, चिंता से चतुराई घटे, दुख से घटे शरीर, और पापों से लक्ष्मी घटे, कह गए दास कबीर। ध्यान रखिए, चिंता करोगे चतुराई का नाश हो जाएगा, दुख आएगा शरीर का नाश हो जाएगा, और पाप करोगे तो लक्ष्मी का नाश हो जाएगा। ध्यान रखिए, कह गए दास कबीर। बहुत मुश्किल। नारद स्वर्ग से जमीन पर आए। एक भिखारी सुबह सुबह मिल गया। नारद से कहा कि पहले पहले दर्शन हुए हैं तुम्हारे, कुछ दे दो मुझे। नारद ने कहा मैं फकीर, मैं वैरागी, मैं तुम्हें क्या दे सकता हूं? बोले कुछ नहीं, थोड़ा बहुत दे दो। नारद को दया आई कि पागल, सुबह सुबह संत के दर्शन किए हैं, चल मैं तुझे माला माल कर देता हूं। भिखारी ने कहा तुम मुझे माला माल ना कर पाओगे। अरे बोले क्या समझ रखा है? बोले समझ में तो तुम्हें बाद में आएगी, अभी नहीं आएगी। मुझे माला माल करना दुनिया में किसी के बस की बात नहीं। बोले चल पागल, मेरे साथ स्वर्ग में चल। कुबेर के पास ले गए धनपति। कुबेर ने कहा नारद, ये ग्वालियर की आफत क्यों उठा लाए है, इसे स्वर्ग कैसे ले आए? नारद ने कहा क्या हुआ? बोले जब रूल बना हुआ है कि बिना मरे स्वर्ग नहीं मिलता, इसे जिंदा उठा के क्यों लाए? बोले तकलीफ क्या है? बोले इसे जल्दी ग्वालियर रवाना करो। बोले क्यों? बोले 5 मिनट और रह गया तो हमारे स्वर्ग को नरक बना देगा, इसे नीचे डालो, बिल्कुल ऊपर मत रखिए। अरे तो नारद ने कहा अब तुम्हारा दर्शन किया है और खाली लौटेगा, कुछ ना कुछ तो दे दो। तो बोले जल्दी दो, ले दे के काम निपटाओ। आजकल धरती पर ही नहीं स्वर्ग में भी ले दे के काम हो जाता है। जो काम किस्मत से नहीं होता वो काम रिश्वत से हो जाता है। मेरे भाई, ये हालात हमारे देश के बन गए हैं कि रिश्वत देते हुए पकड़ा, रिश्वत लेते हुए पकड़ा जाता है और रिश्वत दे के आदमी जेल से बाहर आ जाता है। बोले कुछ ले दे के इसे निपटाओ, इस केस को प्रकरण फाइल करिए। बोले क्या करें? क्या रे भिखारी, क्या चाहिए तुझे? बोले मुझे क्या चाहिए, 2 वक्त की रोटी मिल जाए और चाहिए क्या मुझे? तो बोले ले कितने का चेक दे दूं? बोले चेक एक मैं नहीं केस करा सकता। तो बोले क्या करे? उसने झोली में हाथ डाला, एक कटोरा निकाला छोटा सा, इसको भर के दे दो, जो भी देना है, मेरा आज का दिन चल जाएगा। कुबेर ने कहा कि दे दो इतना सा कटोरा, जाओ हीरे मोती से भर दो।
हीरे मोती का ढेर आया, कटोरे में डाला। भिखारी ने कहा भाई जरा संभल के भरना, संभल के। बोले चल, इतना सा कटोरा संभल संभल के बात कर रहा है। बोले तुम भर ना पाओगे इसे। कहते एक थाल हीरे मोती डाले, कटोरा देखा तो खाली पड़ा। भिखारी ने कहा मैंने कहा था ना, बस इतना सा कटोरा ही तो भरना है। बोले और लाओ। कहते हैं सुबह से शाम हो गई, कटोरे में डाले जा रहे, डाले जा रहे। कुबेर ने कहा देखो नारद, मैंने कहा था नहीं उपद्रव उठा के लाए हो तुम, इसका कटोरा क्यों नहीं भरता? नारद ने कहा क्यों रे, छेद कर रखा है, वो नीचे दौलतगंज में दौलत गिराए जा रहा है। बोल क्या है ये, कहाँ का कटोरा है, इधर ला कटोरा। भिखारी ने कहा सब ले लेना, मेरा कटोरा नहीं ले सकते तुम। बोले क्यों? बोले नहीं। बोले मुझे तो ये देखना है ये किस कंपनी का बना है। बोले कंपनी, ये तो बहुत हाई फाई कंपनी का बना है। बोले मामला क्या है, इधर दिखा। जैसे ही नारद ने कटोरा छीना, सिर पे दे मारा। बोले कमबख्त पहले ही बता देता। बोले क्यों? बोले ये कटोरा नहीं है हुजूर। कुबेर से कहा ये तो आदमी की खोपड़ी है। क्यों रे नारद, तुझे कहाँ मिली? बोले शमशान में पड़ी थी, मैंने कहा इसमें ही भीख मांग लेंगे। अरे नारद ने कहा पागल, दुनिया को भरना आसान है लेकिन आदमी की खोपड़ी को भरना आसान नहीं है, ये नहीं भरी जा सकती है। अरे पहले ही बताता ये खोपड़ी है, पूरा ब्रह्मांड भी डाल दो तो आदमी की खोपड़ी खाली की खाली रहा करती है।